हेलो एंड वेलकम बेक तो मैं चैनल और वेरी गुड मॉर्निंग टू आल अपको बता देता हूं एक बात और जो लोग सोच रहे हैं कि अभी व्लॉगिंग वगरा मैंने बंद कर दिया तो उनके लिए एक सुप्राइज है कि मेरा व्लॉग वाला जो कभी भी टपक व्लॉग डाल दूँगा मैंने ऐसे बोला वाय क्यूंकि तो मैं बंद नहीं किया है आपको आप आपको मैं इस वेकेंसी के बारे में आपको बता देता हूं तो विप्रो की तरफ सी वेकेंसी है और डिफरेंस इसमें है कि पहले जो रोल था वो प्रोजेक्ट इंगनिर वो software engineer और web developer का लिखा वा है इन्होंने जो मैंने देखा है और package वगेरा same रहेगा 3.5 और पहले की तरह और job location वगेरा भी same है पैन इंडिया इन्होंने mention किया वा है years की मैं बात करता हूं कौन-कौन से years eligible है 2020, 2021 and 2022 और अब बात करते हैं कि वो जो पहले इन्होंने एक backlog allowed करी थी वो इसमें भी allowed है और यह जो वैकेंसी है डिफरेंस कहा है कि यह विपरो का एक program होता है allied national talent hunt करके उसकी तरफ से वैकेंसी आई है पहले विपरो की वो direct recruitment था अब इसमें यह difference है दूसरा difference और यह है कि पहले वो जो थी वो site दूसरी थी और इसमें super set के through करवा रहे है तो जो exam वगरा भी होगा शायद वो super set के through ही होगा आपको क्या करना होगा नीचे जो description में लिं login कर सकते हैं then apply कर सकते हैं क्योंकि super set एक platform में जहां पेशार और भी vacancies वगरा आती है तो यह फायदा इसमें आपको हो जाएगा तो आप जो difference से मैंने यही बताए आपको कि पिछली vacancy मोर्स में यह है और similarity यह है कि package team है तीन years eligible है वो भी सेम है एक backlog allowed करिए वो भी सेम है बस difference role का है और platform है दूसरा apply करने का बस और कोई difference नहीं है और एक backlog allowed है at the time of assessment assessment की time पे तो अभी आप इसको apply करो जल्दी से और exam अगेरा दो और best of luck और नई vacancies के साथ हम बहुत जल्दी अपने चैनल पर हाजीर होंगे और सुबह या शाम दौनों में से एक time में जरूर regular upload video कर देत और best of luck बबाए